पूट सेक्योरिटी आक्ट एक नवंबर से पूरे देश में लागू हो गया है देश के 80 करोड लोगों को इसका फाइदा मुलेगा समलाडू और केरल दो राज्य ऐसे हैं जहां पूर सेक्योरिटी आक्ट नहीं लागू था लेकिन एक नवंबर से इन दोनों राज्यों में भी खादिसुरक्षा का खानून लागू हो गया है फिर हम लोग लगातार उस पर चेस्ट करते रहे और नतिजा हुआ कि एक नमंबर से पूरे देश में लागू हो गया है खाद्य सुरक्षा कानून 2013 में यूपिए शासनकाल में पास हुआ था NDA सरकार ने इसे पूरे देश में लागू किया खाद्य सुरक्षा कानून के तहट BPL परिवार के हर व्यक्ति को हर महिने 5 किलो अनाच 1 रुपए से लेकर 3 रुपए के हिसाब से दिया जाता है खाद्य सुरक्षा कानून के तहट सबसीडी पर हर महिने सरकार 11,726 करूर रुपए खर्च करती है यानि साल में 1,440,700 करूर रुपए सरकार का कहना है कि अब वो Food Security Act के तहट कम्प्यूटराइजेशन पर जोड़ देगी ताकि जरूरतन लोगों तक मदद पहुच सके 10 रुपए के सिक्के की बज़से कानपूर में एक घ्रिफ्ति का मॉड़ कर दिया है मामला कानपूर दिहाद के टेरापूर इलाके का है हाइवे पर बने क्रिफ्चना ढ़ाबा में एक ट्रक ड्राइवर महेंद्र पाल खाना खाने के लिए रुखा उसका बिल आया 107 रुपए उसने 100 रुपए का एक नोट और 10 रुपए का सिक्का ढ़ाबा वाले को दिया लेकिन ढ़ाबा मालिक ने सिक्का लेने से इंकार कर दिया इसी को लेकर जगडा बढ़ा ढ़ाबे में काम कर रहे लोगों ने महेंद्र पर लाठी डंडों से हमला शरू कर दिया गायल महिंदर की मौत अस्पताल ले जाते हुए हो गई